हेलो फ्रेंट्स मैं आपके दोस्त मॉनिका आज आपके सामने एक नया डिजैन लेकर आइए तो यह मेरे व्yst यह तुपीस है यह 50 इंच के टुकडे हैं पांच 50 शिनम्रा पांच चुड़ा यह 2 पीस है यह अब्यर दो पत्टिया ले लिय сделka chi रहें हैं यह supper दो पटिया ये हैं जिनकी साड़े 11 इंच की लंबा ये है तो आएए मैं आपको ये रिजाइन बना के बताती हूँ सबसे पहले क्या करेंगे सबसे पहले इन दोनों टूड़ों को अलग कर लेंगे और इनको आपस में रख लेंगे आप क्या करेंगे फ्रेंड्स यहाँ स्केल की मदल से एक लाइन लगाएंगे दोनों पीसों में और साइड साइड से सिलाई करेंगे तो मैं आपको पहले स्केल से लाइन लगाना बता देती हूँ तो देखिए फ्रेंड्स यह मैंने स्केल से लाइन लगा ली है अब क्या करेंगे हम यह वाली और इधर वाली लाइन पर स्लाई मारेंगे और बीच की छोड़ देंगे इसको हम बाद में यहां से कट करेंगे तो मैं सिलाई लगा के दिखा देती हूँ देखिए फ्रेंड्स मेरे यहां सिल लिया है बीच में जगा चोड़के अब बीच में हम कट लगाएंगे तो मैं आपको यह द्वन पीस कट करके दिखाती हूँ कि देखे फ्रेंड्स मैंने काट कर लिए हैं अब काट करने के बाद मैं निको आइसे इंगो सेट कर रहा हूँ अब क्या करेंगे जो इसे उन को कट कर ली ती हूं देखे फ्रेंड्स मैंने इनको कट कर लिया है अब देखिए यह मैंने सैट भी कर लिया है अब मैं आपको सिलना बताऊंगी तो सबसे पहले क्या करेंगे इसको इसके उपर रखेंगे यहां सिलाई लगा देंगे और इसको इसके उपर रखेंगे और यहां सिलाई लगा दें देखे फ्रेंड्स यह हमने जॉइंट कर लिया है अब हम इसको जॉइंट करेंगे पहले सिलाई को स्लाई से मिलाएंगे यह बीच वाला इससा और यहां हम पिन अप कर लेंगे यह हमने पिनक कर लिया अब पिनक के बाद हम इसको यहांसे हमारी स्लैस स्य जड़ गई है या देखे और आप हम यह यहांसे इसको सीलेंगे तो मैं आपको सील के दिखाती हूं यह देखे तो आप इनगे इनको मैं सैट कर लीती हूं यह क्या करेंगे इसको इसके रख कर सेख्क और पुब दिखाते हूं यह देखे फ्रेंड्स मेरा उपर का हो गया है और यह आदा इंच मैंने एक्ष्ट्रा लिया था इसको हम यहां से कट करने के बाद हम इसको सिलेंगे और यह भी मैंने एक्ष्ट्रा लिया है तो इसको भी हम बाद में कट कर देंगे तो मैं आपको इसको रखके यहां से तो देखे फ्रेंड्स यह मेरा डिजाइन कंप्लीट हो गया है और कितना खुपसरत लग रहा है ताभी मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे सुन्दर सुन्दर डिजाइन बनाते रही है